नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे चैनल Varsha Beauty care में। आशा करती हूँ दोस्तों कि आप सब अच्छे होंगे, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। दोस्तों जो आज की वीडियो है ना, ये मोस्ट रिक्वेस्टेड वीडियो है। जी हाँ, जैसे कि आपने टाइटल में देख ही लिया है, आज मैं बात करने वाली हूँ heena की। जी हाँ दोस्तों, और heena मैंने आज बहुत टाइम बाद लगाई है और इससे पहले भी मैंने बहुत सारे वीडियो अपने चैनल पर शेयर किए हुए हैं heena से रिलेटेड, heena कैसे वॉश की जाती है और heena कैसे लगाई जाती है, heena के क्या क्या बेनिफिट्स हैं, क्या क्या नुकसान है, सभी चीज़ें मैंने शेयर की हुई हैं दोस्तों। तो प्लीज़ वीडियो की प्लेलिस्ट को चेक ज़रूर कर लीजिएगा। तो प्लीज़ वीडियो की प्लेलिस्ट को चेक ज़रूर कर लीजिएगा। I am sure आपको पसंद आएगी और आपके लिए हेल्पफुल भी होगी। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं।
तो यहाँ पर सबसे पहले आपको चाय पत्ती का पानी बना लेना है। ये 2 कप पानी मैंने लिया है, आप अपने हिसाब से क्वांटिटी पानी की जो है घटा बढ़ा सकते हैं। और 4 चम्मच के करीब मैंने इसमें चाय पत्ती डाली है। छोटा चम्मच था तो मैंने 4 पत्ती डाली है, बड़ा चम्मच होगा तो 2 चम्मच भी आप डाल सकते हैं। बस इसे अच्छे से बॉयल होने दीजिएगा, 2 से 4 मिनट बाद इसे छान लीजिएगा।
सो फ्रेंड्स, ये है Nupur heena, 25% एक्स्ट्रा आपको मिल जाती है और ये मैंने बड़ा पैक खरीदा हुआ है। 100% प्योर heena है ये। ये मेहंदी का पाउडर ना मुझे बहुत पसंद आता है। मैं आपको बताऊँ, रिबॉन्डिंग से पहले मैंने heena लगाई थी, यानी कि आज से 3-4 साल पहले शायद मैंने लगाई होगी। अब मैं काफ़ी टाइम बाद heena लगा रही हूँ और ये बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस पर आपको मिल जाती है। ये बहुत ज़्यादा कॉस्टली भी नहीं है। आज मैं पूरे 3 या 4 साल बाद लगा रही हूँ। जी हाँ, मुझे अच्छे से याद है, 3 या 4 साल हो चुके हैं मुझे heena लगाए हुए। और इससे पहले भी दोस्तों मैंने बहुत सारे heena के अपने चैनल पर वीडियो शेयर किए हुए हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, ये बाउल जो है ना, ये जो कटोरा है, ये मैंने पूरा heena के लिए ही रखा हुआ है। स्पेशली जो है heena या कलर वगैरह लगाने के लिए रखा हुआ है। पैक वगैरह मैं इसी में बनाती हूँ। और ये बिल्कुल क्लीन है, यहाँ पर आप देख सकते हो, ये देखिए, ये बिल्कुल क्लीन है, बिल्कुल भी गंदा नहीं है और ये अच्छे से साफ किया हुआ है। आप चाहें तो heena को ब्रश की हेल्प से भी लगा सकते हैं, कुछ इस तरह से जो ब्रश आते हैं वो भी यूज़ कर सकते हो, बट मुझे ज़्यादा अच्छा लगता है फिंगर की हेल्प से लगाना। ब्रश की हेल्प से उतने ज़्यादा अच्छे से नहीं लग पाती है। अगर आपके छोटे बाल हैं ना तब तो आप ब्रश से लगा सकते हो, लेकिन अगर लंबे बाल होते हैं ना या घने बाल होते हैं तब थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है लगाना। वैसे अगर आप किसी दूसरे की हेल्प से लगाते हैं तो ब्रश की हेल्प से आसानी से लग जाती है। आज मैं इस heena में ना ये अंडा भी मिक्स करके लगाने वाली हूँ, क्योंकि गर्मी एक तो बहुत है और बालों में चमक सी बिल्कुल चली गई है इस धूप की वजह से, हीट की वजह से। तो मैंने काफ़ी टाइम से नोटिस किया है कि मेरे बालों में शाइन मतलब चली गई है बिल्कुल। मतलब इस मौसम में क्या होता है कि बहुत मुश्किल हो जाता है ना बालों को मेंटेन करना, मैनेज करना। अब अगर आप धूप में बाहर निकलते हो तो ऑफकोर्स आपको अपने बालों को कवर करके जाना होता है ताकि हीट की वजह से, इस धूप की वजह से आपके बालों को नुकसान ना हो। बट घर पर भी जब अगर हम रहते हैं ना तो होता ही है कि हाँ शाइन चली जाती है बालों की। तो मैं क्या करती हूँ, वीक में एक बार तो मैं कोई ना कोई हेयर पैक, हेयर मास्क जो है वो बालों में लगाती रहती हूँ। आज मैं इस heena में ये अंडा मिक्स करके लगाने वाली हूँ। दोस्तों आज मैं जिस तरीके से ये आपको heena लगाने के लिए बता रही हूँ ना, जो तरीका बताने वाली हूँ, इससे आपके बालों की खोई हुई चमक भी लौट आएगी, बाल शाइनी बनेंगे, सॉफ्ट और स्मूथ बनेंगे और कलर भी बहुत अच्छे से हो जाएगा। अगर आपको व्हाइट या ग्रे हेयर की प्रॉब्लम है तब भी आप इस पानी को यूज़ कर सकते हैं, और अगर बालों में चमक चली गई है, चमक नहीं है, फ्रीजी हेयर है, तब भी आप इस पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं, तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है।
मैं ऐसे ही लगाती हूँ, औरों का तरीका तो मैं नहीं जानती, लेकिन मैं ऐसे ही लगाना पसंद करती हूँ। वैसे heena को लगाने के आपको ढेरों नुस्खे मिल जाएंगे, ढेरों तरीके मिल जाएंगे, तो सबका अपना अपना तरीका होता है। मैं जिस तरीके से लगा रही हूँ बस वो मैं शेयर कर रही हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो फ्रेंड्स, ये जो आपको चाय पत्ती का पानी नज़र आ रहा है ना, ये चाय पत्ती का पानी है जो हम चाय बनाने के लिए जिस पत्ती का यूज़ करते हैं, तो ये चाय पत्ती का ही पानी है। ठीक है, छान कर मैंने इसमें इसे ट्रांसफ़र कर लिया था, अच्छे से बॉयल होने दिया 1-2 मिनट तक, और उसके बाद छान कर मैंने इसमें ट्रांसफ़र कर लिया है। आप चाहें तो गर्म पानी में ही घोल को तैयार कर सकते हो, इससे क्या होगा कि लम्स नहीं रहेंगे आपकी मेहंदी में। और अगर आप चाहें तो आप इसे ठंडा करके भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर ये पानी बच जाता है तो don't worry, आप इसे रिंस वाटर की तरह यूज़ कर सकते हो। यानी कि जब आप बालों में शैम्पू कर रहे हैं, मेहंदी लगा लें अच्छे से, तो एंड में आप इस पानी से भी अपने बालों को थोड़ा सा वॉश कर सकते हो, कोई नुकसान नहीं है इस पानी का। और चाय पत्ती के पानी से बाल लंबे भी होते हैं। जी हाँ, मैंने काफ़ी सुना है कि चाय पत्ती के पानी से ना लंबे होते हैं बाल, बालों में चमक आती है। तो चलिए, अब बातें तो बहुत हो चुकी हैं, अब मैं इस घोल को तैयार करती हूँ। दोस्तों, इस मेहंदी की क्वांटिटी जो है ना, मैंने अपने बालों की लेंथ के अकॉर्डिंगली ली है। आपकी जितनी भी बालों की लेंथ हो उसके अकॉर्डिंगली ही आपने इसकी जो क्वांटिटी है पाउडर की लेनी है। आप चाहें तो छोटे बाल हैं तो कम क्वांटिटी लगेगी, कम ये पाउडर लगता है, और अगर लंबे बाल हैं तो ज़्यादा पाउडर लगता है। मैं इसमें एक ये अंडा डाल रही हूँ। थोड़ा थोड़ा कर कर आपने इसका घोल तैयार करना है, एक साथ ज़्यादा ना डालें। अगर आप एक साथ ज़्यादा पानी इसमें डाल देंगे ना तो क्या होगा कि ये लम्स बन जाएंगे और अच्छे से मिक्स नहीं हो पाएगी, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। तो मैं यहाँ पर थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में पानी ले रही हूँ। दोस्तों, अगर आप चाहें तो मेहंदी के इस घोल को रात को तैयार करके रख सकते हैं लोहे के बर्तन में भी, तब भी इसके बहुत अच्छे रिजल्ट हैं। और मेरे पास इस टाइम पर लोहे का बर्तन कोई है नहीं, तो मैं इसीलिए इसे नॉर्मल प्लास्टिक के बाउल में यूज़ कर रही हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, मैंने घोल बना लिया है और इसका कलर कुछ इस तरह से दिख रहा है जैसे कि आप देख रहे हो। ये देखिए, बहुत ही ब्यूटीफुल सा कलर आया है और जैसा कि मैंने इसे चाय पत्ती के पानी में मिक्स किया था तो कलर काफ़ी अच्छा आने वाला है। तो मैं इसमें अब ना ये लेवेंडर एसेंशियल ऑयल की कुछ ड्रॉप्स भी डालूंगी, बस ज़्यादा नहीं। और अब मैं इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। दोस्तों, गर्मी बहुत है, वैसे गर्मी में भी ना बहुत सारे फ़ायदे होते हैं heena लगाने के। ठंडक देती है ये सिर को और काफ़ी आराम भी मिलता है आपको। जब इसकी ठंडक आपके सिर में जाती है ना तो काफ़ी आराम मिलता है, तनाव से भी आराम मिलता है। जी हाँ, और स्ट्रेस को भी काफ़ी कम करने में हेल्प करते हैं। किसी किसी लोगों को ना heena की खुशबू बहुत अच्छी लगती है, मुझे भी heena की खुशबू बहुत पसंद है, बहुत अच्छी लगती है। तो चलिए मैं इसे अपने बालों में लगा लेती हूँ। बॉन्डिंग के बाद मेरे बालों की कंडीशन कुछ ऐसी है जैसा कि आप यहाँ पर देख ही रहे हो, थोड़े रफ लग रहे थे बाल और शाइन भी नहीं दिख रही थी बालों में। तो यस, इसीलिए मैंने आज ये मेहंदी का पैक लगाया है अपने बालों में।
और कुछ आपके सवाल थे ना, उनका भी आज मैं आंसर देने वाली हूँ कि जैसे कि रिबॉन्डिंग के बाद क्या हेयर फॉल होता है, तो जी हाँ, थोड़ा बहुत हेयर फॉल होता है। अगर आप केयर नहीं करते हैं तो हेयर फॉल डेफिनेटली होता है। दो मुँहे बालों की प्रॉब्लम भी होती है अगर आप केयर नहीं करते हैं। बट रिबॉन्डिंग कराने के 2-1 महीने बाद, 3 महीने बाद आप बालों में ऑयलिंग कर सकते हैं। ऐसा मुझे उसी ने बोला था, भैया ने, जिन्होंने ये मेरी रिबॉन्डिंग की थी, हाईलाइट्स वगैरह किए थे, तो उन्होंने बोला था कि 1-2 महीने बाद ऑयलिंग बालों में की जा सकती है, टेंशन वाली बात नहीं है। तो इससे आपकी स्प्लिट एंड्स की प्रॉब्लम नहीं होगी और बालों की अच्छे से केयर कीजिएगा तो बिल्कुल भी नहीं होती है हेयर फॉल की प्रॉब्लम। आप दही का पैक लगा सकते हैं और कोई भी अच्छा एक हेयर पैक लगा सकते हैं, तो आपको हेयर फॉल की प्रॉब्लम इतनी नहीं होगी। अनियन शैम्पू मार्केट में बहुत आ रहे हैं, सल्फेट फ्री शैम्पू आ रहे हैं, तो वो आप ट्राई करके देख सकते हो। ख़ास तौर से जो सल्फेट फ्री शैम्पू होते हैं वो हेयर फॉल को कंट्रोल करते हैं, तो वो भी आप ट्राई कर सकते हो। और ये जो मेहंदी का पैक है ना, मैंने यस 3 से 4 साल बाद, हाँ आज 3-4 साल हो गए हैं तब मैंने लगाया है, 3-4 साल बाद लगाया है। तो मुझे तो अच्छा लगा है ये पैक लगा के। प्लीज़ दोस्तों, मेरी मेहनत के लिए वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा ताकि और लोगों की भी हेल्प हो सके कि बालों में कलर कैसे कर सकती है heena से। और इस चाय पत्ती के पानी से ना बालों में आप बहुत अच्छा एक कलर दे सकते हैं। अब देखिए, कुछ लोग बोलते हैं बालों में ऑरेंज कलर आता है, रेड कलर आता है, तो सबके बालों का टेक्सचर अलग अलग होता है, सबकी हेयर टाइप्स अलग होती है, तो यह सबके बालों पर ये अलग अलग तरीके से वर्क करता है, थोड़ा अलग कलर देता है, लेकिन कलर देता ज़रूर है। क्योंकि heena का जो एक नेचुरल जो कलर होता है heena का, मेहंदी का, वो तो ये देती ही है बालों में और वो तो आएगा ही, चाहे आप कुछ भी कर लीजिए, इसका कोई सोल्यूशन नहीं है। बालों में जो एक कलर ये देती है ना, वो अच्छा लगता है। अगर आप इसमें कॉफ़ी पाउडर डाल देते हैं मिक्स करके, वो भी मैंने बताई हुई है किस तरीके से आप कॉफ़ी पाउडर मिक्स करके heena लगा सकते हैं, तब भी एक बहुत अच्छा कलर ये देती है बालों में। और आप चाहें तो इस पैक को, मेहंदी को ना आप दही में भी तैयार कर सकते हैं, तो आपकी मर्ज़ी है ये। तो आप दही में को तैयार करेंगे ना, मतलब दही में पैक को तैयार करेंगे तो यस, ये एक कूलिंग पैक का भी काम करता है एक तरह से, क्योंकि इतनी गर्मी है बाहर, तो ऐसे में ये मतलब आपके सिर में ठंडक भी पहुंचाती है। तो यस, heena के वैसे भी बहुत सारे फ़ायदे हैं। दो मुँहे बालों की प्रॉब्लम भी ये ख़त्म करती हैं अगर आप इसमें थोड़ा सा ऑयल वगैरह डाल लेते हैं। अगर आपको heena का कलर नहीं चाहिए ज़्यादा अच्छे से, तो आप इसमें ऑयल मिक्स करके भी लगा सकते हैं, जैसे कि कोकोनट ऑयल या सरसों ऑयल। और अगर आपको heena का कलर चाहिए बालों में तो आपको सेम डे शैम्पू नहीं करना है। ये मैं पहले भी वीडियो में बहुत बार बता चुकी हूँ फ्रेंड्स कि अगर आपको कलर चाहिए बालों में तो आपको सेम डे शैम्पू नहीं करना होता है बालों में, आप नेक्स्ट डे शैम्पू कर सकते हैं ऑयलिंग वगैरह करने के बाद। अच्छा, ऑयलिंग की बात मैं इसलिए कर रही हूँ यहाँ पर क्योंकि किसी ने पूछा था कि मेहंदी के बाद ना बाल थोड़े रफ से हो जाते हैं, तो इसीलिए मैं ऑयलिंग का बोल रही हूँ। आप नेक्स्ट डे ऑयलिंग कर सकते हैं, अपने बालों में अच्छे से ऑयल को लगा सकते हैं, इससे आपके जो बाल हैं वो रफ़ नहीं होंगे और बालों को पोषण भी मिलेगा, बाल सॉफ्ट और स्मूथ भी बनेंगे।
तो यस, ये काफ़ी अच्छा पैक है, आप एक बार ज़रूर ट्राई कर कर देखिएगा फ्रेंड्स, आपको बहुत पसंद आने वाला है। और चाय पत्ती के पानी के ना कोई नुकसान नहीं है। कोई पूछेगा कि मतलब कोई <laughs> बोलेंगे कि अब ये चाय पत्ती के पानी में भी बनती है क्या? जी हाँ, चाय पत्ती के पानी में भी आप इसका पैक तैयार कर सकते हैं, तब भी बहुत अच्छा कलर आता है। और जिन्हें ऑरेंज रेड कलर इस तरीके से पसंद आता है उनके लिए तो बहुत ही अच्छा पैक है। और मैं मेहंदी आज से नहीं लगा रही हूँ, जब मैं 11th class में थी तब से लगाती आ रही हूँ। तब मैं कम लगाती थी, लेकिन शादी के बाद थोड़ा ज़्यादा लगाने लगी। वैसे मैं आपको सच बताऊँ, मुझे वाइट हेयर की प्रॉब्लम नहीं है, तो आप ये मत सोचना कि मुझे वाइट हेयर की प्रॉब्लम है तब मैं लगाती हूँ। जी नहीं, मैं बालों को कंडीशन करने के लिए लगाती हूँ, क्योंकि बालों को ना ये स्ट्रेट भी करती है। ऐसा मैंने इतने सालों में नोटिस किया है, ऑब्जर्व किया है कि अगर आप heena को रेगुलर यूज़ करते हैं, मेरा मतलब है महीने में 1-2 बार लगा लेते हैं, तो ये आपके बालों को स्ट्रेट, स्मूथ, सॉफ्ट बनाती है और बालों में शाइन भी बहुत अच्छा देती है, कंडीशनर का काम बहुत अच्छे से करती है। तो आप भी इस पैक को ज़रूर ट्राई कीजिएगा दोस्तों, और मेरी मेहनत के लिए वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना।
तो ये देखिए दोस्तों, मैंने मेहंदी लगा ली है अच्छे से और अब मैं इसे 1 घंटा लगा रहने दूंगी। जी हाँ, 1 घंटे तक इसे लगा रहने दूंगी अपने बालों में और उसके बाद नॉर्मल पानी की हेल्प से वॉश कर लूंगी। शैम्पू मैं अभी नहीं करूंगी क्योंकि मुझे बालों में एक अच्छा सा कलर भी चाहिए था। तो देखते हैं कि कैसा कलर देता है ये। तो अगर आपके वाइट हेयर हैं, ग्रे हेयर हैं, तब भी आप बालों में heena को लगा सकते हैं। अब कुछ लोग बोलते हैं कि ऑरेंज कलर आता है, कुछ लोग बोलते हैं कुछ अलग ही कलर आ जाता है, रेड आता है, ऑरेंज आता है। तो भाई जो heena का नेचुरल कलर होता है वो तो आपके बालों में आएगा ही, चाहे आपके वाइट हेयर हैं चाहे ग्रे हेयर हैं। हाँ, किसी किसी के बालों में थोड़ा रेड आ जाता है, थोड़ा डार्क हो जाता है, या किसी का ऑरेंज ऑरेंज सा नजर आता है। तो इसमें टेंशन लेने वाली बात ज़रा भी नहीं है कि इसमें कोई और कलर आ रहा है, वैसा कलर आ रहा है। तो भाई जो नेचुरल जो heena का एक कलर होता है वो तो ये देती ही है। और देखिए मैंने जैसा कि चाय पत्ती के पानी में इसका घोल बनाया था ना, तो ये देखिए ऑरेंज सा कलर आया होगा और कलर बहुत ही अच्छा लग रहा है। और मुझे तो heena वैसे ही बहुत पसंद है, heena <laughs> हाथों में लगाना बहुत पसंद है। वैसे दोस्तों इंस्टाग्राम रील्स पे भी ना बहुत सारे मैं वीडियो शेयर करती रहती हूँ, makeup tutorial और skin care, hair care, makeup से रिलेटेड और बहुत सारी चीज़ों के रिव्यू मैं शेयर करती रहती हूँ। और एक्टिंग और डांस के videos भी आप मेरे देख सकते हो, फैशन और ब्यूटी से रिलेटेड भी मैं शेयर करती हूँ इंस्टाग्राम रील्स पर वीडियो। तो प्लीज़ दोस्तों मुझे इंस्टाग्राम पे भी ज़रूर फॉलो कर लीजिएगा। कुछ लोग बार बार पूछते रहते हैं कि क्या आप इंस्टाग्राम पे एक्टिव हो, तो जी हाँ, मैं सुपर डुपर एक्टिव रहती हूँ इंस्टाग्राम पर और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको सभी सोशल मीडिया के लिंक मिल जाएंगे। जी हाँ, आप मुझे फॉलो कर सकते हो इंस्टाग्राम हिपी पर भी, फेसबुक पर भी और यूट्यूब पर तो आप करते ही हैं। और अगर नहीं किया अभी तक चैनल को सब्सक्राइब तो ज़रूर कर लीजिएगा, ताकि आप मेरी आने वाली हर नई वीडियो से नोटिफाई रहें। आप नोटिफिकेशन बेल को हिट करेंगे तभी आपको नई नई videos की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेंगे।
और फ्रेंड्स, अगर आप इस तरीके से अपने बालों में heena को लगाते हैं ना इस चाय पत्ती के पानी में मिक्स करके, तो आप वाइट हेयर की प्रॉब्लम से, ग्रे हेयर की प्रॉब्लम से डेफिनेटली छुटकारा पा सकते हैं। अगर आप 18 साल से ज़्यादा की उम्र के हैं तो भी आप इस heena के पैक को लगा सकते हैं। और आप सिर्फ महीने में 1 या 2 बार ही लगाइएगा, इससे ज़्यादा नहीं। और जिस तरीके से मैंने बताया है इस तरीके से लगाएंगे ना तो आपके बाल सॉफ्ट और स्मूथ बनेंगे, शाइनी बनेंगे और बालों में कलर भी बहुत अच्छा आएगा। अब आप देख सकते हो फ्रेंड्स, ये मेहंदी काफ़ी सूख चुकी है। ये देखिए, 1 घंटे बाद आप देख सकते हैं कुछ ऐसा रिजल्ट है।
बस इससे ज़्यादा मैं नहीं लगाऊंगी इसे, 1 घंटा काफ़ी होता है। मेहंदी अच्छे से वर्क अपना कर देती है। तो देखिए मैंने बालों को वॉश कर लिया है, नहा चुकी हूँ और बाल भी अच्छे से वॉश कर लिए हैं।
अब यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, मैंने बालों को वॉश कर लिया था अच्छे से, शैम्पू बिल्कुल भी नहीं किया है, सिर्फ खाली पानी से ही, नॉर्मल पानी से मैंने अपने बालों को धोया है। सिर्फ ताज़े पानी में आपने वॉश करना है। और क्योंकि मुझे एक अच्छा सा कलर भी चाहिए था बालों में, और आपने पहले भी वीडियो में कमेंट किया था लोगों ने कि हाँ आपके बालों का कलर बहुत अच्छा लग रहा था, लाइट ब्राउन सा जो कलर आया ना बहुत अच्छा लग रहा था। तो आपको कैसा लगा ये आज का वीडियो और मेरे बालों का कलर कैसा लगा, प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना दोस्तों। एटलीस्ट 20 कमेंट तो कर ही देना यार। और 5-10 मिनट की वीडियो है, बस 5-7 मिनट तो देख ही लेना एटलीस्ट, ताकि मेरी मेहनत वसूल हो जाए। दोस्तों बहुत मेहनत से वीडियो बनाई है, इस गर्मी में बैठकर शूट की है सिर्फ आप लोगों के लिए। और प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना, कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको आज का वीडियो कैसा लगा, और आगे भी क्या आप ऐसे वीडियोस देखना चाहते हैं वो भी ज़रूर बताइएगा। आप मुझे फॉलो कर सकते हो फेसबुक, इंस्टाग्राम और मौज पर भी। मैं आपसे मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, love you all दोस्तों।